सो, आज हम जो टॉपिक कवर करेंगे वो है एसे। एसे सिविल सर्विसेज में एक बहुत इम्पोर्टेंट रोल प्ले करता है और काफ़ी सारे लोगों ने कमेंट्स में मुझसे बोला भी था कि एसे किस तरीके से प्रिपेयर किया जाए और किस तरीके से चीज़ें करी जाएं, उसको उससे रिलेटेड एक हम वीडियो बनाएं। तो अब आज हम एसे से रिलेटेड बात करेंगे। तो सबसे पहले होता है एसे का कंटेंट कहाँ से आएगा और कब से एसे स्टार्ट लिखना शुरू करें, स्टार्ट लिखना स्टार्ट करें। तो आ, मेरे हिसाब से जो आपकी जीएस की अंडरस्टैंडिंग होती है, जो आप चीज़ें पढ़ते हो, डिफरेंट सब्जेक्ट्स पढ़ते हो, डिफरेंट एरियाज़ देखते हो और प्लस न्यूज़पेपर, और तीसरा मेरे हिसाब से जो इम्पोर्टेंट वो है वो है बुक्स। बुक्स एज एन जो हमारे सिलेबस से रिलेटेड है वो नहीं, कुछ अच्छी बुक्स अगर आप पढ़ते हैं वो डेफिनेटली एसे के लिए हेल्प करती हैं। बट स्टार्टिंग में इस चीज़ पे फोकस नहीं करना चाहिए क्योंकि स्टार्टिंग में ज़रूरी है कि जीएस और आपका जो करंट अफेयर्स है, न्यूज़पेपर है, वो कवर हो जाए अच्छे से, उसके बाद आप इस पे मूव कर सकते हैं उस चीज़ को लेके। जब तीन चार महीने हो जाएं आपके प्रिपरेशन को, आप पढ़ने लगें तो आप अपना एस्से लिखना स्टार्ट कर सकते हैं। वीकेंड पे आप अपना कुछ भी टॉपिक लेके एस्से लिखें। कभी भी ये मत सोचना कि आपका कंटेंट पूरा हो जाए उसके बाद आंसर राइटिंग या एस्से स्टार्ट करेंगे। जब भी आपको लगता है कि आपको थोड़ा बहुत तैयारी हो गई है, एक फर्स्ट रीडिंग हो गई है, उसके बाद से आप थोड़ा थोड़ा एस्से लिखना स्टार्ट कर सकते हैं। तो स्टार्टिंग में आप कोई भी टॉपिक उठा सकते हैं जो भी आपको लगता है कि आप उस पर कुछ लिख सकते हैं, और उस पर आप जितने भी हज़ार वर्ड्स, पंद्रह सौ वर्ड्स उसका ऐसे आप जो है वो लिखना स्टार्ट कर सकते हैं। अब ऐसे में कुछ चीज़ें इंपॉर्टेंट होती हैं कि जब आप ऐसे लिखते हैं तो आपको ऐसे में सारी चीज़ों को रिलेट करना है एक दूसरे से। तो मैं जब स्टार्टिंग में आया था तो एक फ्रेमवर्क तैयार किया था, जो आप जब ऐसे कोई स्टार्ट करते हो, फ्लडिंग होती है आइडियाज़ की और चीज़ों की, तो उसको कैसे समराइज़ करना है, कैसे जो आइडियाज़ हैं उनको जनरेट करना है, उसके लिए मैंने एक चार्ट टाइप का बनाया था कि आप अगर देखें तो कुछ पॉलिटिकल इश्यूज़ होते हैं, कुछ इकोनॉमिक इश्यूज़ होते हैं, कुछ सोशल इश्यूज़ होते हैं, कुछ जो है एनवायरनमेंट आजकल बहुत न्यूज़ में रहता है तो उससे रिलेटेड भी कुछ इश्यूज़ होते हैं। वेमेन एक हॉट टॉपिक है कि कोई भी अगर पर्टिकुलर इशू पूछा जाता है तो वेमेन से रिलेटेड उसमें चीज़ें जो हैं वो ठीक अच्छे से दिखाएं तो आपको उसमें मार्क्स मिल सकते हैं। तीसरा टेक्नोलॉजी एक इशू आ जाता है जहाँ पे आप आइडियाज़ को जनरेट कर सकते हैं। एक एक एथिक्स का कंपोनेंट है जो आजकल एक तो पेपर ही है पूरा एथिक्स, और उसके हिसाब से जो है एथिक्स इंपॉर्टेंट हो जाता है। तो ये कुछ डोमेन्स हैं जहाँ पे आप अपने आइडियाज़ को जनरेट कर सकते हैं। कोई भी टॉपिक अगर आया तो उसमें जनरेट कर सकते हैं। ये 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 मैट्रिक्स में आप अगर आप इधर साइड देखें तो आप इंडिविजुअल लेवल पे आप इसमें आइडियाज़ जनरेट करते हैं, सोसाइटल लेवल पे आप आइडियाज़ जनरेट कर सकते हैं, नेशनल लेवल पे आइडियाज़ जनरेट कर सकते हैं, इंटरनेशनल लेवल पे आप जनरेट कर सकते हैं। तो अगर ये मैट्रिक्स देखें, ये मैंने तब बनाई थी जब मैं प्रिपेयर करता था। तो अगर आप इस वाले कॉलम में देखेंगे तो यहाँ पे आप कोई आइडिया जनरेट कर सकते हैं, यहाँ पे कोई आइडिया जनरेट कर सकते हैं, सोसाइटी में देखें तो यहाँ पे कर सकते हैं। तो ऐसा नहीं है कि इन सारे एरियाज़ में आपको हर एक कॉलम में आइडियाज़ जनरेट करने हैं, बट जब ऐसे आप सेलेक्ट कर रहे होते हो उस टाइम पे ये ज़रूरी हो जाता है कि जितना ब्रॉड फ्रेमवर्क में आप सोचो और अपने आइडियाज़ को बनाओ उतना हेल्पफुल रहता है। तो ये मैट्रिक्स अगर आपके लिए हेल्पफुल है तो आप देख सकते हो। ये नेशनल लेवल है, नेशनल और इकोनॉमिक, तो अगर हम ये वाला कॉलम देखें तो नेशनल और इकोनॉमिक का आ जाता है। तो यहाँ पे उस इशू से रिलेटेड क्या चीज़ है, ऐसे ही वेमेन से रिलेटेड क्या चीज़ है, तो ये सारी चीज़ों से आप अपने आइडियाज़ जनरेट कर सकते हो। तो ये जनरेशन ऑफ आइडियाज़ के लिए है। दूसरी <coughs> एक और चीज़ होती है कि आपने ये आइडियाज़ तो जनरेट कर लिए, उसके बाद आपको क्या करना होता है कि पहले एक रफ फ्रेमवर्क बनाना होता है अगर आप ऐसे लिख रहे हैं, क्योंकि आप डायरेक्टली अगर कोई टॉपिक आपको मिले और आप डायरेक्टली लिखना शुरू कर दे तो बीच में काफ़ी जगह ऐसी होंगी जहाँ पे आपको कुछ लगे कि ये चीज़ आ सकती है, ये डिलीट हो सकती है। तो आपको हमेशा एक रफ लेआउट पहले बना लें जिसमें आप प्रॉपर स्ट्रक्चरिंग कर लें कि किस तरीके से आपको पॉइंट्स जनरेट करने हैं। पॉइंट्स आपको यहाँ से जनरेट हो जाएंगे अगर आपको नहीं आ पा रहे हैं, और आ रहे हैं तो आप फिर भी ले लें। फॉर एग्जांपल सपोज़ कोई टॉपिक है, अगर हम बात करें डेवलपमेंटल डेवलपमेंट वर्सेस एनवायरनमेंट, इस टाइप का टॉपिक है, तो यहाँ पे क्या होगा कि जैसे ही आप टॉपिक पढ़ते हो आपके पास फ्लडिंग होता है आइडियाज़ का, तो उन आइडियाज़ को आप पॉइंट वाइज यहाँ पे लिख लीजिए, जो भी आपको आ रहा है, जो भी थॉट आ रहा है, चाहे आपको कोई डैम, यहाँ पे डैम्स आ रहा है या गवर्नमेंट पॉलिसी, गवर्नमेंट बजट आ रहा है या ट्राइबल्स आ रहे हैं या जो भी, मतलब जो भी थॉट आ रहा है आप उसको बस नोट डाउन कर लीजिए। इससे क्या होगा कि उसमें आपको ये सारे पॉइंट्स को फ़िल्टर आउट करने में फिर टाइम मिल जाएगा। अब क्या होगा कि ये आपने रफ एक लेआउट बना लिया जितने भी आपके पास पॉइंट्स आए इस चीज़ से रिलेटेड। उसके बाद क्या किया कि अगर ये आपको फिर भी पॉइंट्स कम लग रहे हैं तो ये मैट्रिक्स में आप देख लो कि कोई ऐसा टॉपिक है जो हम लोग रह गया है, विमेन से रिलेटेड अगर है वहाँ डाल सकते हैं, टेक्नोलॉजी से रिलेटेड इसमें कोई टॉपिक रह गया है जो कि सोसाइटल लेवल पे अफेक्ट करता है, नेशनल लेवल पे अफेक्ट करता है, इंटरनेशनल लेवल पे अफेक्ट करता है, वो आप डाल सकते हो। ये सारी चीज़ें जनरेशन करने के लिए पॉइंट्स किस तरीके से आप जनरेट करेंगे, तो ये हेल्प करता है आपको एस्से में ब्रॉड सोचने के लिए।